आप देखिए सबसे पहले अगर equation को आप समझे कि equation असल में हमारे पास होता कि जिस तरह अगर मैं कहाता हूँ कि why equal to x square plus 2x plus 3 यह हमारे पास equation है y equal to 2x plus 4 यह हमारे पास क्या है ऑउल है एक equation है आपको सिर्षाइच कुयर से देखिए दे रहा हुना अब देखे अगर असल में एक्विशन की हमारे पास जो क्या है फार्मूला क्या है देखे एक्विशन का जो फार्मूला है equation formula क्या है देखे formula अगर आपको clear है तो देखे आप बहुत सहसाने से equation कर सकते है तो देखे formula हमारे पास है y minus y1 equal to m into x minus x1 अच्छा अब m हमारे पास क्या है m हमारे पास slope है और slope के बारे मैंने पहली ही वेडियो में बताया था कि slope आप किस तरह हमारे मौलूम करेंगे m is equal to delta y divided by delta x equal to y2 minus y1 divided by x2 minus यह हमारे पास slope है अगर question में हमारे पास parallel slope मांग रहा है तो बस simply आप इसको find करें अगर perpendicular मांग रहा है तो क्या करेंगी आप पिर इस से जो slope आ जाए ना उसका reciprocal लेना होगा और उसके साथ negative sign से multiply करना होगा ठीक है फर example अगर इस से हमारे पास slope कोई भी वेल्यू में चले example से आपको एक question से आपको clear हो जाएगा ठीक है मैं question कर लूँगा आप से उसको clear हो जाएगा ठीक है अब इस में x1 और y1 क्या है एक्स1 और y1 क्या है तो वह भी आपको clear हो जाएगा लेकिन सबसे पर अगर मैं question पर जाओं और यहां पर देख मार पास कौन सा question से सरह में अगर question लेता हूं देखिए पास दूर पॉइंट ही आज पॉइंट गिवन है और slope भी गवन है ठीक है अब इसमें तो बहुत आसान है चले मैं बता रहता हूं देखिए पॉइंट हमारे पास माईनस अफ़र गेट अब दघेए यह point है तो यह मारे पास एकशन हो विल्लियो फूट करणगा सिह और हमारे पास क्या है कि ये नहीं चाहिए वाई तो यह मैज़र तो य माइनस वाइवन हमारे पास क्या है तो यह प्लस वन हो जाएगा इकोल टू एम हमारे पास क्या है कि माइनस वन है अगर आप यहाँ तक समझ गए और यहाँ प्लस वन हो जाएगा अगर मैं इस वन को उदेर शिफ्ट करूंगा तो यहां से हतम होकर यहाँ पर क्या माइनस वन हो जाएगा प्लस वन माइस वन हतम हो गया तो y एकूल टू माइस 6 तो यह मारे पास क्या है equation है required equation ठीक है अब देखे अगर आपके पास तरीका clear है तो आप किसी भी question को मैंने पहली दिन बताये था कि अगर आपके पास तरीका है concept है तो आप किसी भी question को कर सकेंगे ठीक है अब यहां पर अगर मैं question में जाओं तो देखे question में हमारे पास यह जो 17 की बाद हमारे पास है ना अटार यह दोनों से हैं ठीक है अचा अब यहां पर देखे 19 में देखे 19 में आपको points given है ठीक है for example में यहां पर अगर देखे एक point में पास 3 4 है ठीक हो गया और slope मेरे पास क्या है slope नहीं और दूसरा है माइनस 2 5 ठीक हो गया चले माइनस 2 और 5 ठीक हो गया अब देखे अगर आपको पिछली exercise की वीडियो याद है अगर इसे पहले वीडियो आपने ने देखी है तो आप बहुत असानी से इस के question कर सकते हैं ठीक है चले में ऐख आप इस के question बहुत असानी से कर सकेंगे यह x 1 हो गया ये y 1 हो गया ये x 2 हो गया ये y 2 हो गया अब देखे मुझे dean किन के बारे में पता है equation हमारे पास क्या था, equation की formula हमारे पास क्या था, y minus y1 equal to m into x minus x1 हो गया, अब देखे, मुझे slope भी चाहिए, ठीक है, तो slope find करने के लिए मुझे पता है, अब मैं यहाँ पर कर लूँगा, कि, देखे, slope के लिए मेरे पास क्या फ़र्म हो रहता, y2 minus y1 divided by x2 minus x1, ठीक हो गया, अब देखे, y2 हमारे पास क्या है, 5 है, 5 minus 1 से 1 आएगा, और x2 minus x1, x2 मारे पास minus 2 minus 3, तो minus 2 minus plus कर इंग्रिशन, minus करे गया, तो minus 5, तो slope मेरे पास क्या आगया, minus 1 by 5, ठीक हो गया, आपके पास slope आगया, अब देखे, ज्यारतर लोगों को मसला क्या होता है, उनको पता नहीं होता कि हम slope किस तरह फाइंड करेंगे, अब देखे, मेरे पास slope आगया, तो मैं इसको असानी से कर सकता हूँ, देखे, y minus y1 हमारे पास क्या है, 4 है, equal to m हमारे पास minus 1 by 5 है, ठीक है, x minus x1, x हमार 5, x minus minus plus 3 by 5 हाईगा, ठीक हो कि यहां तक पहुंच गई, ठीक हो कि अब देखे, y minus 4 equal to, अच्छा, इस minus 4 को अगर मैं उस side shift करूंगा, तो यहां से हतम हो जाएगा, ठीक हो कि तो equal to minus 1 by 5, x plus 3 by 5, और ही, इदर क्या था, minus था, तो इदर प्लस 4 हो जाएगा, अब इदर पे मैं minus 1 by 5, x अपनी जगा पर लोगा, प्लस, इसका मैं एल सेम लोगा, तो 5 एल सेम हो गया, 3, 5, 4, 20, यह हो गया, ठीक हो गया, यह y equal to, अच्छा, y equal to minus 1 by 5, x, प्लस, अच्छा, इसको 20 plus 3, 23 by 5, तो देखे, यह हमारे पास क्या आगया, equation आगया, अब देखे, answer को देखना जरू मसले होते हैं, या addition में होते हैं, या subtraction में होते हैं, ज्यारत तर लोगों को LCM का पता नहीं होता कि LCM किस तरह लेंगे, तो आप उसको भी देख सकते हैं, अगर आपको मसला LCM में है, तो मुझे बता सकते हैं, इन्शालों नेक्स टूडियू में आपको बता दूँगा, य अच्छा, इसमें इसकी बात जो question है, हमारे पास Y intercept given होता है, for example two, और X intercept भी given होता है, for example three, अब मुझे कहा जाता है, कि आप equation बावलूम करते हो, तो देखे, अगर Y two है, तो इसको मैं order pair की शेर में इस तरह लिख सकता हूँ, कि इसमें X zero होगा, और Y हमारे पास क्या है, two है इसको मैं इस तरह लिख सकता हूँ, कि X three है, और Y हमारे पास क्या है, zero है, इसको मैं इस तरह लिख सकता हूँ, क्योंकि, देखे, इसकी वज़ा क्या है, अगर ही मेरे पास एक graph है, Y equal to two का, for example, मुझे कोई कहे कि Y equal to two का मुझे graph बताओ, तो देखे, यह X axis है, यह Y है, for example, Y Y equal to two हमारे पास यहाँ है, तो इसका graph यहाँ होगा, अब मुझे कोई कहे कि Y equal to two का order pair बताओ, तो मैं बताओंगा, कि Y equal to two पे हमारे पास X की जो value है, वो यहाँ पर zero है, X की value zero है, और Y की value क्या है, यह two, two है, तो यह तो यह इसका order pair है, तो सबसे पहले आपनी question में, अगर Y intercept given है, तो इसका order pair बनाना होगा, और हमेशा पहले X होता है, फिर बाद में Y होता है, अगर देखे, अब यहाँ पर एक और चीज़, अगर X intercept given हो, for example, two, ठीक है, तो यहाँ तरकिका, इसको order pair की शकल में इस तरह लिख सकता हूँ, two zero, क्यों, क्योंगा, अगर इसकी equation में दे लिए है, तो देखे, यह X, X हमारे पास यहाँ पर two है, लेकिन Y हमारे पास zero है, तो मैं किक सकता हूँ, two zero, अब इसको आप X one, Y one का है, और इस तरह जो दूसरा आयता Y intercept for example two given है, तो आप उसको इस तरह लिख सकते है, zero two, अब देखे, zero two, अब इसको X one, Y one का है, और X को X two, Y two का हूँ, इसके बाद कि सारे कुसियन है ना, आप इसको कर सकते है, मैं आपको ज़र रकुसियन बता रहे था हूँ, देखे, recording खतम हो गई, अच्छा, मैं आपको तो रकुसियन बता रहे था हूँ, देखे, इसके बाद देखे ना, Y intercept given है, और slope given है, तो ठीक है ना, मैं जो तरीका बताया, आपने उसी तरह करना होगा, अगर आपको कोई मस्टा है तो बेशक बता सकते हैं, नेक्स ट्रीन में आपके लिए वो कर लूँगा, थैंक यूवे,